पत्ता गोभी के पराठों की ऐसी रेसिपी के पेट भर जाएगा लेकिन दिल नहीं भरेगा। खाने में इतने टेस्टी के बच्चे तो मांग मांग कर खाएंगे। हफ्ते में एक बार घर वाले ज़रूर इसको बनवाने की फरमाइश करेंगे। आलू और दाल के पराठे तो आप भूल जाएंगे जब आप एक बार पत्ता गोभी के ये ज़बरदस्त से पराठे बना के तैयार करेंगे, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। और इसके साथ हम बनाएंगे तड़के वाली दही। दोनों का कॉम्बिनेशन एक साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए चलते हैं इस मज़ेदार से पत्ता गोभी के पराठों की रेसिपी की तरफ, और साथ ही तड़के वाली दही का रायता भी आज बना के तैयार करेंगे। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। पत्ता गोभी के मज़ेदार पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक छोटे साइज़ की पत्ता गोभी ले ली है। इसके ऊपर का जो छिलका होता है, यानी कि ऊपर का जो गंदा सा छिलका होता है, उसको हमने हटा दिया है। अब हम इसको कद्दूकश कर लेते हैं। तो पत्ता गोभी को हमने बिल्कुल बारीक कद्दूकश कर लेना है। इसमें बिल्कुल भी मोटे मोटे पत्ते नहीं रहने चाहिए। अगर पत्ते आ भी जाएँ मोटे मोटे तो आप उनको या तो हटा सकते हैं या तो आप उनको बिल्कुल बारीक इस तरह से छुरी से कट कर सकते हैं। तो सारे पत्तों को इस तरह से हमने छुरी से कट कर लिया है और बाकी हमने इसको इस तरह से कद्दूकश कर लिया है, बिल्कुल बारीक कद्दूकश किया है। इसके साथ ही हमने इसमें वन टीस्पून नमक ऐड कर दिया है और नमक ऐड करके इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और पंद्रह मिनट के लिए इसको ढककर छोड़ देते हैं ताकि इसका जितना भी पानी हो वो ऊपर आ जाए। तो इतनी देर हम एक मसाला बना के तैयार कर लेते हैं। एक फ्राई पैन में वन टीस्पून काली मिर्च, वन टीस्पून साबुत धनिया इसमें ऐड कर दिया है, वन टीस्पून सौंफ हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं। तीन अदद हमने यहाँ पर सूखी हरी मिर्चें ले ली हैं जो लाल हो गई थी, तो उनको भी तोड़कर हम इस तरह से इसमें ऐड कर देते हैं। वन टीस्पून ज़ीरा ऐड कर दिया है। अब इन पांचों चीज़ों को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेते हैं। लो फ्लेम पर इतना रोस्ट कर लेंगे कि अच्छी सी खुशबू आने लगे और इनका गोल्डन सा कलर हो जाए। तो इस तरह से मसाले की जो खुशबू होगी वो बहुत ही ज़बरदस्त आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाले का कलर हल्का सा गोल्डन सा हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा मसाला अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको हावन दस्ते के अंदर डाल देते हैं और इसको कूट लेते हैं। तो हमने इसको दरदरा सा कूट लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल हमने इसको इस तरह से दरदरा सा कूट लिया है। तो इस मसाले को हम पराठे में भी यूज़ करेंगे और रायते में भी यूज़ करेंगे। तो अब हम पत्ता गोभी की तरफ आ जाते हैं। तो पत्ता गोभी के अंदर नमक डालकर रख दिया था थोड़ी देर के लिए। अब हम इसका जितना भी पानी है उसको निचोड़ लेते हैं। तो पत्ता गोभी के अंदर काफ़ी सारा पानी होता है, इसको हम इस तरह से दबा दबा कर निचोड़ लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो पानी है वो अच्छी तरह से हमने निचोड़ लिया है। पानी को भी संभाल कर रखेंगे, अभी फेंकेंगे नहीं। तो हमारी जो पत्ता गोभी है वो बिल्कुल खुश्क हो चुकी है। अब हमने इसमें हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं। वन टीस्पून कुटा हुआ अदरक ऐड कर देते हैं। टेबल स्पून रोस्टेड जो हमने हावन दस्ते में मसाला कूटा था उसको हमने ऐड कर दिया है। बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, तो नमक हम पहले भी इसमें ऐड कर चुके हैं। हाफ टी स्पून काला नमक ऐड कर दिया है। हाफ टी स्पून आमचूर पाउडर हमने इसमें ऐड कर दिया है और हाफ टी स्पून हम इसमें ऐड कर देंगे अजवाइन।
थोड़ा सा हम इसमें इस तरह से कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देते हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो पराठों की स्टफिंग रेडी हो चुकी है। ये पराठों की स्टफिंग बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इसको। तो अब पराठे बनाने के लिए आटा गूंद लेते हैं। तो डेढ़ कप हमने यहाँ पर आटा ले लिया है। तो ये वही गंदम का आटा है जिससे हम रोटियाँ वगैरह बना के तैयार करते हैं। टू टेबल स्पून इसके अंदर हम सूजी ऐड कर देंगे, इससे हमारे पराठे बहुत ही खस्ता बन के तैयार होंगे। हाफ टी स्पून नमक ऐड कर दिया है। टू टेबल स्पून असली घी ऐड कर देंगे। अगर आपको पराठे सॉफ्ट बनाने हैं तो आप इसमें ऑयल ऐड कर सकते हैं, लेकिन घी से हम इसको खस्ता पराठे बना के तैयार करेंगे। अब हम पत्ता गोभी का जितना भी पानी निकला था वो पूरा पानी हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं। तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं है, आधा कप पानी है, तो ये हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो आटा हम इस पानी से गूंद देंगे, इससे हमारा जो आटा है वो बहुत ही ज़बरदस्त गूंद के तैयार होगा और इसका जो फ्लेवर आएगा पत्ता गोभी का वो बहुत मज़ेदार लगेगा। पत्ता गोभी के पानी के अलावा अब हम इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करते हैं और इसका एक सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेते हैं। तो हमने जो आटा गूंदना है वो बिल्कुल सॉफ्ट सा बना के तैयार करना है ताकि हमारे जो पराठे हैं वो बिल्कुल परफेक्ट बहुत ही ज़बरदस्त से बनकर तैयार हों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा हमने बहुत अच्छी तरह से गूंद लिया है, इसको अच्छी तरह से नीट कर लिया है। तो इसके अंदर हमने सूजी भी ऐड की है जिससे हमारे पराठे बहुत ही ज़बरदस्त बनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पराठे का जो आटा है वो बिल्कुल सॉफ्ट गूंदा है। तो अब हमने यहाँ पर दोनों चीज़ें तैयार कर ली हैं, स्टफिंग भी तैयार है, आटा भी तैयार है, इसको ढककर रख देते हैं। अब हम तड़के वाला दही का रायता बना के तैयार कर लेते हैं। तो एक फ्राई पैन के अंदर मैंने फोर टेबल स्पून ऑयल ऐड कर दिया है, वन टीस्पून राई दाना ऐड कर दिया है। इसके साथ ही इसके अंदर हम ऐड कर देंगे वन टीस्पून के करीब लहसुन। लहसुन की दो कलियों को कट करके इसमें ऐड कर दिया है। इसके साथ ही सूखी लाल मिर्चें हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं तोड़कर। और हमने यहाँ पर हरी मिर्चें ले ली हैं, तो तीन से चार अदद हरी मिर्चों को कट करके ऐड कर दिया है। काफ़ी सारा कड़ी पत्ता ऐड कर दिया है। तो कड़ी पत्ते को धोने के बाद सुखाना ज़रूर है, वरना इस तरह से छींटे उड़ेंगी। तो यहाँ पर कड़ी पत्ता भी हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है और सुखाना मैं इसको भूल गई थी। अब हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं वन टीस्पून भर के रोस्टेड हावन दस्ते में कूटा हुआ मसाला, उससे बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर आएगा। एक हमने इसके अंदर तोड़कर तेज़ पत्ता ऐड कर दिया है और इन सारी चीज़ों को दो से तीन मिनट फ्राई कर लेते हैं। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इन सारी चीज़ों का कलर चेंज होने के बाद अब हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं एक दरमियाने साइज़ की प्याज, जिसको हमने इस तरह से मोटा मोटा स्लाइस में कट कर लिया है। तो प्याज को भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेते हैं। तो प्याज को हमने ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई करना है। साथ ही हम इसमें हाफ टी स्पून हल्दी ऐड कर देते हैं, हाफ टी स्पून हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और हाफ टी स्पून ही हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे, जिससे बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर आएगा। तो इन सारी चीज़ों को दो से तीन मिनट फ्राई कर लेते हैं ताकि हमारी जो प्याज है वो भी हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो जाए।
तो बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस इतना ही हमने इसको फ्राई करना है। अब हमने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और इस पूरे मसाले को ठंडा करने के लिए साइड पर रख देते हैं। इतनी देर हम यहाँ पर अपनी दही फेंट लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पाव दही ले ली है। दही को एक बाउल के अंदर हम अच्छी तरह से फेंट लेते हैं। तो एक विस्कर की मदद से आप इस तरह से इसको फेंट सकते हैं ताकि इसमें जितनी भी गुठलियाँ हों, जितने भी लम्स हों, वो ख़त्म हो जाएँ और एक स्मूथ सा दही बनकर तैयार हो जाए। इसके अंदर हम ऐड कर देते हैं थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और हरे धनिया को भी मिक्स कर दिया है और साथ ही हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं प्याज वाला मसाला जो हमने फ्राई पैन में तैयार किया था। तो ये पूरा मसाला हम इसके अंदर ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसके अंदर हम बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। जो फ्राई पैन पे मसाला लगा हुआ है उसी को साफ़ करते हुए बिल्कुल थोड़ा सा हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। यहाँ पे हमारा दही वाला तड़के वाला रायता बनकर तैयार हो गया है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अब हम अपने आटे की तरफ आ जाते हैं। तो यहाँ पे हमारा आटा भी सेट हो चुका है। तो आटे को थोड़ा सा और नीट कर लेते हैं। तो आटे को नीट करने के बाद अब हम इसके पेड़े बना लेते हैं। बस छोटे साइज़ के हम इस तरह से इसके पेड़े बना लेते हैं। तो यहाँ पर छः पेड़े बनाकर मैंने तैयार कर लिए हैं। तो इन पेड़ों को हम साइड पर कर देते हैं। अब एक पेड़ा ले लेते हैं और इसकी इस तरह से चंगेरी बना लेते हैं। चंगेरी बना के इसके ऊपर थोड़ा सा आटा डस्ट कर दिया है। साइडों को इस तरह से पतला करके एक चंगेरी बना ली है और इसके ऊपर हम ऐड कर देते हैं टू टेबल स्पून स्टफिंग, जो हमने पत्ता गोभी की स्टफिंग बना के तैयार की थी। तो इसको इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करके और एक पेड़ा बना लेते हैं। इसको इस तरह से जोड़ लेते हैं। इस तरह से हमने इसका एक ज़बरदस्त सा पेड़ा बना लिया है। तो यहाँ पर हमारे ज़बरदस्त से पराठे का पेड़ा बनकर तैयार हो गया है। अब इस तरह से इसको थोड़ा सा फ्लैट कर लेते हैं और बेलन से इसको बेल लेते हैं। तो हमने ये जो पराठे बना के तैयार करने हैं ये बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं बनाने हैं, बस हल्के हाथ से साइडों से इस तरह से दबाते हुए एक रोटी बेल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक छोटे साइज़ की इस तरह से रोटी बेल ली है। और इस तरह से बेलने के बाद अब हम इसको तवे के ऊपर डाल देंगे। तवे को मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया था। अब तवे के ऊपर हम अपना पराठा डाल देते हैं। एक साइड से सेकने के बाद अब हम दूसरी साइड से इसको सेक लेते हैं। तो बहुत ही अच्छा सा कलर आने तक देखिए हमने रोटी को सेक लिया है। अब हम इसके ऊपर घी डाल देते हैं। तो असली घी में हम ये ज़बरदस्त से पराठे बना के तैयार करेंगे। तो पहले एक साइड पे हमने घी डाल दिया है और इसको पलट देते हैं। अब हम दूसरी साइड पे भी घी लगा देते हैं। तो ज़्यादा से घी में हम इन पराठों को सेक लेंगे ताकि बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर आए और हमारे जो पराठे हैं वो बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार हों। मीडियम फ्लेम पर हम इन पराठों को सेक लेंगे ताकि बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर आए। तो यहाँ पर इसी तरीके से सारे पराठे हमने बना के तैयार कर लिए हैं।
तो देखिए दूसरा पराठा भी हम इसी तरह से इसके ऊपर डाल देते हैं और अच्छा सा कलर आने तक सेक लेते हैं। तो घी भी हमने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है ताकि हमारे जो पराठे हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त से दिखने में लगें और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पराठे भी सारे बनकर तैयार हो चुके हैं और यहाँ पर हमारा तड़के वाला दही का रायता भी बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए कितने खस्ता और कितने मज़ेदार हमारे पराठे बने हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये मज़ेदार पत्ता गोभी के पराठों की रेसिपी कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि डेली मेरी सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल सके और आप मेरी सारी वीडियोस वॉच कर सकें। आने वाली वीडियो तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।